हेलो फ्रेंड्स ये है रामस गैलरी चैनल मैं रामकुमारी जैस्वाल आज आप लोग के साथ अपने गार्डन्स के जो बटर्फ्लाइ फ्लावर से वो दिखाऊंगी मैं इने खरित के लेके आई हूँ और भुःत ही कि सुन्दर दिखते हैं यह मेरे घर में लगी हूई एक सिंटरी जो बहुत ही सुन्दर लोग देती है यह हमारी सिंटरी लगी हूई है हमारे सीडियों के पास यह ऐसे यह यहाँ पर यह एक प्लांट है फ्लांट है यह है Song of India, इसमें भी देखिया, खुब सारी ब्रांचे सम्कल रही है, और यह है मेरी पैंसी, देखिया, डार्क महरून कलर की है, यह फ्लावर बहुत-बहुत-बहुत मुझे पसंद है, इसले साल भी मैंने इसे लगाया था, इस साल भी लगाया है, मुझे गार्डेनिंग कर करते हुए थ्री से फोर यर्स हो चुगे हैं, पर मैं यूटूब पे अपने नहीं डालती थी, अभी अभी मैंने स्टार्ट किया है इसे, कुछ जाद बन मन्त होगा, इसलिए प्लीज आप सब लोग मुझे लाइक और सब्सक्राइब चरूर करें, प्लीज मुझे अपना बहुत बहुत प्यात है ताकि मेरा चैनल बहुत आगे बड़े, मुझे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, मेरे वीडियो देखें, कुछ गलती हो तो बताएं, और मुझे बताएं कि मुझे और कैसे वडी बनाने है, ये एक कलर है मेरे पास, मैरून डार्क, बीच में यल्लो से डाट है, ये है purple ताब बटरफला ऐसा है मैंने मनी प्लाट कटिंग से लगाया है, मेल मनी प्लाट के बॉदे से और ये ये यल्लो बटरफला ये कलप मुझे बहुत पसनते है, यल्लो कलर वाइए, य बहुत अच्छा लगत ये कोई बीन फ्लावर हो पर जो हमारे घर के ही बच्चे हैं भावे के बच्चे हैं सब उन्होंने कहा कि नहीं आप वीडियो दालो अपने इतना कुछ करते रहते हूं बैठे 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 प्लीज फ्रेर्स लाइक और सब्सक्राइब मैं चैनल में भी आपको सिर्फ अतने प्लाइट्स की विडियो दिखाती हैं फिर दीरे दीरे कैसे करनी है इनको लगाना कैसी हे of और कीर कैसे करनी है कैसे इन में क्या खाट डालना है यह सब भी आपको दिखाऊंगे यह देखिए लुक यह उपर पेंटिंग है और यह मैंने नीचे प्लांट्स रखे है यह एक सो प्लांट मैंने यहां यह बॉल है इसके उपर रखा है यह बहुत अच्छा लगता है यह मेरे सबसे स्टाइटिंग का प्लांट्स है जो पहले बहुत छोटा था लेकिन अब धीरे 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 बहुत अच्छी करोश लेली है इसने इसने कुछ धूल मिट्टी पड़ी हुई है अभी इसमें बहुत से फ्लाव थैंक यू फ्रेंड्स फॉर वाचिंग माई चैनल प्लीज लाइक सबस्क्राइब हो सकता है मेरी वुडियो भी क्लियर नहीं होते होंगे पर प्लीज मुझे अपना सपोर्ट दे है थैंक यू